राष्ट्रीय शोक नहीं राष्ट्रीय शोक। तमिलनाडु के कुन्नूर हादसा में हेलीकॉप्टर में बैठे चौदह लोगों में से जनरल रावत के समेत उनकी पत्नी तेरह की मौत। वेलिंगटन डिफेंस स्टाफ कॉलेज में एक समारोह में भाग लेने जा रहे थे सीडीएस। जवानों के बीच लोकप्रिय थे सीडीएस। अब बिना इंटरनेट के हो सकेगा यूपीआई पेमेंट। विराट से वनडे कप्तानी छीना रोहित नए कप्तान। कोंकणी लेखक मैजो को ज्ञानपीठ पुरस्कार। और वहीं नीतीश बिहार पर खबर डाले तो नीतीश बोले जल्द दुरुस्त होगी मुंगेर की महाने बिहार सिंचाई योजना। बिहार ने की निवेशकों से अपील, विकास की नई यात्रा में सभी बने भागीदार। प्रजनन दर घटाने के लिए सरकार प्रयासरत, आबादी बढ़ेगी तो लोगों को खेती की जमीन पर बनाना पड़ेगा मकान। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में बच्चों के मध्याह्न भोजन की जिम्मेवारी अब मुक्त होंगे शिक्षक। मध्याह्न भोजन की जिम्मेवारी से शिक्षकों को मुक्त किया जाएगा। और रिश्ते में बदल रही दोस्ती, शादी के बंधन में बंधेंगे तेजस्वी और अलेक्सिस। तेजस्वी यादव की शादी होने जा रही है अलेक्सिस के राम विवाह के दिन हुई घोषणा। करोड़पति उत्पाद अधीक्षक के पास नोट गिनने की मशीन, पटना में एक बीघा में घर। उत्पाद अधीक्षक के पटना, खगड़िया व मोतिहारी के ठिकानों पर S U S V U का छापा। मुंगेर की तारापुर से खबर निकल कर आ रही है। मुख्यमंत्री का जनसंवाद में नीतीश बोले किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं, हर दायित्व को पूरा करेंगे। और पंचायत चुनाव पे नजर डालें तो दसवें चरण में हुई तिरसठ दशमलव नौ जीरो प्रतिशत वोटिंग। गया में सर्वाधिक पचहत्तर दशमलव सात छह मत पड़े, वहीं भोजपुर में सबसे कम मात्र छियालीस दशमलव तीन प्रतिशत मत मत पड़े हैं। हाई कोर्ट ने कहा परिवार में बेटी से ज्यादा बहू का हक। जज की पिटाई केस में सीआईडी को जांच रिपोर्ट चार हफ्ते में पेश होगा निर्देश। वहीं स्विट्जरलैंड से खबर आ रही है, बिना तकलीफ में के महज एक मिनट में इच्छा मृत्यु देगी यह मशीन, मनचाही जगह पर ले जाकर इसे किया जा सकता है ऑपरेट। दक्षिण अफ्रीका में पीड़ितों के भर्ती होने वाली संख्या दुगनी हुई, ओमिक्रॉन का कहर है। और शिक्षा और रोजगार से खबर पर नजर डालें तो मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए सत्तासी केंद्रों पर होगा सत्यापन। बगैर सूचना के गायब मिले कई विभागों के शिक्षक। आठ सौ पैंसठ नर्सों की बहाली के लिए अंतिम चयन लिस्ट हुआ जारी। और वहीं वार्ड सचिव के भविष्य पर फैसला के लिए विभिन्न दलों में मंथन चल रहा है। वार्ड सचिवों की नौकरी मिलेगी या इनका कार्यकाल समाप्त किया जाएगा, इस पर मंथन जारी है। हालांकि विपक्ष ने वार्ड सचिवों का साथ देने का वादा किया है। सस्ता कर जारी रहेगा, बैंकों में नकदी घटेगी ताकि महंगाई नियंत्रण में रहे। महंगाई पर रोक लगाने की कवायद शुरू हो चुकी है। और जमुई से खबर निकल कर आ रही है, नवनिर्वाचित वार्ड सदस्य के पति को गोलियों से भूना और मौत हो गई। और शराब बनाने से रोका, शराब बनाने के लिए रोका तो सगे भाई ने पति पत्नी पर किया जानलेवा हमला। नमस्कार, मैं अभय कुमार, आप देख रहे हैं thoktantra. ठोकतंत्र का खास कार्यक्रम सुबह सवेरे में आपका स्वागत है। इस एपिसोड में हम लेकर आते हैं अखबारों की सुर्खियां, अखबारों में क्या छपा है और क्या आपको जानना जरूरी है। हमारे साथ खबर पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिए। अब नज़र डालते हैं आज के विशेष खबरों पर, इनके विस्तार पे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि विपिन रावत, CDS के विपिन रावत की मृत्यु हो गई है। ठोकतंत्र का परिवार अपने सारे ऑडियंस की तरफ से उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। ये जो हादसा हुआ है तमिलनाडु के कुन्नूर में हुआ है और जो, जो CDS थे अपनी पत्नी और चौदह जवानों के साथ जा रहे थे। वेलिंगटन डिफेंस स्टाफ कॉलेज में समारोह था, उसमें भाषण देने जा रहे थे, भाग लेने जा रहे थे। वहीं इन चौदह लोगों से जिंदा बचे ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह की हालत गंभीर, वेलिंगटन के सेना अस्पताल में इलाज जारी है। वहीं हादसे पर नजर डालें तो प्रथम दृष्टया हादसे की वजह धुंध और एयरफोर्स ने क्रैश की जांच की। आज दिल्ली लाए जाएंगे जनरल रावत और पत्नी के शरीर, सरकार संसद में देगी बयान। देश के पहले chief of defence staff CDS general Bipin Rawat की बुधवार को एक हेलीकॉप्टर हादसे में मौत हो गई। वे तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले के सुलूर एयरफोर्स स्टेशन से वेलिंगटन स्थित डिफेंस स्टाफ कॉलेज जा रहे थे। हेलीकॉप्टर में उनके साथ उनकी पत्नी मधुलिका रावत समेत कुल चौदह लोग सवार थे। हादसे में रावत और उनकी पत्नी समेत तेरह लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है। हम इस खबर पर और विस्तार से नजर डालने का प्रयास करते हैं कि दोपहर करीब बारह बज के बाईस मिनट में इस हादसे में घायल को, घायलों को बेस अस्पताल पर लाया गया था। वहीं अगर हम नज़र डालें कि सुबह आठ बज के सैंतालीस बजे विशेष विमान से कोयम्बटूर पहुंचे थे विपिन रावत और वहीं से वह डिफेंस कॉलेज में के समारोह में शिरकत करने जा रहे थे।
स्थानीय लोगों की, की माने तो अस्पताल में बहुत धुंध थी, क्रैश की आवाज़ सुनी। कुन्नूर हादसा कुन्नूर में नीलगिरी पहाड़ियों के बीच हुआ है। एक स्थानीय नागरिक के नारायण के मुताबिक बुधवार को आकाश में बहुत बहुत ज़्यादा धुंध थी। उन्होंने तेज आवाज़ सुनी और फिर दूर से आग की लपटें देखा देखी गई। पी कृष्णा स्वामी के मुताबिक तेज आवाज़ सुनकर घर से निकले तो हेलीकॉप्टर पेड़ों से टकराकर घाटी में क्रैश हो गया था। हेलीकॉप्टर लपटों से घिरा था। कुछ लोग हेलीकॉप्टर से बाहर कूदे मगर वे जल रहे थे, मदद के लिए पुकार रहे थे, मगर आग बहुत ज़्यादा थी, इसलिए ग्रामीण कोई मदद नहीं पहुंचा पाए। बेस कैंप से मात्र 10 किलोमीटर पहले हादसा हो गया और क्रैश विमान से कई सवाल है। हेलीकॉप्टर की अगर गुणवत्ता की बात करें तो M I seventy five V तकनीक कुशलता में बेजोड़ हेलीकॉप्टर है। तकनीकी खामियां छेड़छाड़ हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तो उड़ान से पहले ट्रिपल चेक होते हैं। सुल्लूर व वेलिंगटन दोनों ही सैन्य प्रतिष्ठान है, बाहरी छेड़छाड़ संभव नहीं है। फ्लाइट क्रू की क्षमता हादसे में यह भी देखा जाता है कि जो उसके क्रू मेंबर है, पायलट दक्ष थे कि नहीं दक्ष थे। तो a master green certified pilot थे, जिनकी परीक्षा में बैठने के लिए 2000 घंटे की उड़ान का अनुभव चाहिए। अब यह देखा जाए कि ओवरलोड था क्या हेलीकॉप्टर। 24 लोग बैठ सकते थे इस हेलीकॉप्टर में, मात्र 14 लोग बैठे थे। हेलीकॉप्टर की पीलोड क्षमता 4000 किलो है, तो ऐ, तो मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें वजन ज़्यादा था, वजन भी कम था। इंजन की अगर बात करें तो हेलीकॉप्टर ट्विन इंजन वाला था, मतलब डबल इंजन था। इस ऊंचाई पर एक इंजन ही काफ़ी था। अब जो सवाल उठ रहे हैं उन सवालों पर हम नजर डालते हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक मौसम खराब था, फिर उड़ान क्यों भरी, यह सवाल उठाया जा रहा है। तस्वीरों से जाहिर है पायलट ने लैंडिंग का प्रयास नहीं किया, बल्कि क्रैश होकर गिरा। फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर और कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर की जांच में ही कारण सामने आएगा। सबसे बड़ा सवाल है कि अगला सीडीएस कौन होंगे। तो यह हेलीकॉप्टर क्रैश से जुड़ी खबर थी जो आपको जानना जरूरी था। इस खबर पर नज़र सभी की है, इसलिए मैंने भी इसे बताना जरूरी समझा। और हम अगर हम बात करें कि राज्य के प्रारंभिक स्कूलों के बच्चों को मध्याह्न भोजन की जिम्मेवारी से मुक्त होंगे शिक्षक। शिक्षकों की हमेशा शिकायत मिलती रही है कि उन्हें मध्याह्न भोजन जैसे कार्यों में लगा दिया जाता है, जबकि शैक्षणिक कार्य करने के लिए उनकी बहाली होती है, उनकी नियुक्ति होती है। ऐसे में उनकी कार्य क्षमता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। प्रारंभिक शिक्षकों के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों को बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन तैयार करवाने और उसे बंटवाने तक की जिम्मेवारियों से मुक्त की जाएगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने शुरुआत कर दी है। पटना जिले के दानापुर, फुलवारी शरीफ, पटना सदर प्रखंड के 204 स्कूलों में कक्षा 1 से 8 तक के अड़तीस हजार बच्चों को भोजन परोसने की जिम्मेवारी अक्षय पात्र फाउंडेशन बेंगलुरु को दे दी गई है। बुधवार को इसके लिए शिक्षा विभाग और अक्षय पात्र फाउंडेशन के बीच पीए पोषण योजना के तहत बच्चों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए एकरारनामा किया गया है। अब सरकारी स्कूल के जो शिक्षक हैं वो भोजन बनवाने और एमडीएम बंटवाने के कार्य से मुक्त होंगे। एकरारनामा क्या है उस पर हमने थोड़ा सा नजर डाल देते हैं। केंद्रीकृत रसोई निर्माण के लिए शिक्षा विभाग देगा जमीन। एकरारनामा के तहत एकरारनामा के तहत शिक्षा विभाग द्वारा बलदेव उच्च विद्यालय दानापुर में अक्षय पात्र फाउंडेशन को एक केंद्रीकृत रसोई घर निर्माण के लिए 50 डिसमिल जमीन 10 वर्षों के लिए देगा। शिक्षा विभाग इस कार्य में भोजन निर्माण और वितरण के लिए परिवहन और मानक के अनुरूप पोषक सामग्रियों के लिए कोई अतिरिक्त भुगतान नहीं करेगा। वहीं Ayush health and wellness centre में लगेगी योग की पाठशाला। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि हाल ही के वर्षों में योग के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ा है। केंद्र और राज्य सरकार का योग के प्रचार प्रसार का लगातार कर रही है। उन्होंने Ayush health and wellness centre में योग उपचार के साथ योग सिखाया जाएगा। और हम अगर नज़र डालें हैं सबसे बिहार का हॉट खबर पर नज़र डालें तो तेजस्वी और ओलिक्स की शादी, ओलेकिक्स की शादी, लालू के राजनीतिक वारिस तेजस्वी यादव शादी के बंधन में बंधेंगे। तेजस्वी और ओलेकिक्स, लेकिन ओलेकिक्स जो नाम जो है तो आपको बता दें यह काल्पनिक नाम है। ओलेकिक्स यह काल्पनिक नाम है, असली नाम मुझे भी नहीं पता है, अभी तक किसी को नहीं पता है। तेजस्वी यादव लालू परिवार को ही पता है। ओलेकिक्सस की दोस्ती अब रिश्ते में बदल रही है। गुरुवार को दिल्ली में उनकी सगाई होनी है। परिवार के मुताबिक गुरुवार को उनका सगाई के साथ ही शादी का कार्यक्रम भी बनाया गया है। हालांकि परिवार के कई लोग अगले वर्ष फरवरी में धूमधाम से शादी करने की राय दे रहे हैं। अलेक्सिस का परिवार मूलतः चंडीगढ़ का रहने वाला है, दिल्ली के वसंत कुंज में रहता है। परिवार व्यवसायी है। अगर हम लालू परिवार पर नज़र डालें तो तेजस्वी के रिश्तेदार दिल्ली पहुंचे हैं। कोरोना काल के मद्देनज़र अधिकतम 50 से 60 लोग ही शामिल होंगे। परिवार में 3 एमएलए और 1 एमएलसी हैं, एक सांसद है। राजद अध्यक्ष लालू यादव के 7 बेटे और 2 बेटे हैं, जिनमें तेजस्वी यादव सबसे छोटे हैं। लालू परिवार में अभी 3 एमएलए, एमएलए तेजस्वी, तेज प्रताप और चिरंजीवी राव, एक एमएलसी राबड़ी देवी और एक सांसद मीसा भारती है। और पटना से घोटाले की खबर जो आ रही है, करोड़पति उत्पाद अधीक्षक के पास नोट गिनने की मशीन पाया गया है। भाई इस पर थोड़ा सा नजर डाल दिया जाए, क्या क्या है इनके पास बरामद, क्या क्या हुआ है।
आय से अधिक गिनती नहीं भूल जाइएगा, चौरानवे करोड़ पाँच हजार रुपए की संपत्ति के मामले में केस दर्ज हुआ है। पत्नी के नाम से तीन फ्लैट, पिता के नाम से बीस प्लॉट के दस्तावेज मिले हैं। दस गायों का खटाल, खूबसूरत बगान भी बना रखा है उत्पाद अधीक्षक ने। पंद्रह पासबुक, एक लॉकर, दो पासपोर्ट, टैक्सी का रजिस्ट्रेशन पेपर बरामद हुआ है। वहीं कई जगह निवेश करने वाले इंश्योरेंस के दस्तावेज भी शामिल है। पिता के नाम पर अड़तालीस दशमलव पाँच लाख की आठ सौ डिसमिल जमीन है। अविनाश प्रकाश पर मनी लॉन्ड्रिंग का भी आरोप है। आय से अधिक संपत्ति के मामले में स्पेशल विजिलेंस यूनिट एसवीयू ने बुधवार को मोतिहारी पूर्वी चंपारण के उत्पाद अधीक्षक अविनाश प्रकाश के ठिकानों पर छापेमारी कर करोड़ों की चल अचल संपत्ति का खुलासा किया है और उन्होंने संबंधित दस्तावेज जब्त किए हैं। दिलचस्प यह रहा कि एसवीयू की कार्रवाई में अविनाश प्रकाश के ठिकानों से कैश तो हाथ नहीं लगे, लेकिन नोट गिनने की मशीन जरूर बरामद किया गया है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि अविनाश प्रकाश के पास कितना पैसा है, पैसे की कमी नहीं है। और जनसंवाद में नीतीश कुमार ने क्या कहा? जनसंवाद कार्यक्रम में लोगों से मिले तथा उसकी मांग और समस्याओं और शिकायतों को सुना, अफसरों को इसे पूरा करने और निपटाने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है, लोगों की सेवा करना ही हमारा धर्म है, हम अप, अपना हर दायित्व तो पूरा करेंगे। उन्होंने बिहार व मुंगेर के विकास के लिए किए जा रहे कार्यों के बारे में जनता को बताया। वहीं हाई कोर्ट का निर्देश आया है कि बहू को परिवार की श्रेणी में रखें। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कहा है कि परिवार में बेटी से ज़्यादा बहू का अधिकार है, वह बेटी की तरह ही परिवार का हिस्सा है। इसके साथ ही अदालत ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली में नई व्यवस्था बनाते हुए बहू को परिवार की श्रेणी में रखने का आदेश दिया है। वहीं पंचायत चुनाव पर अब नजर डालें तो पंचायत चुनाव के दसवें चरण में बुधवार को औसतन तिरसठ दशमलव नौ प्रतिशत वोटिंग हुई। गया जिले में सबसे अधिक पचहत्तर दशमलव सात छः प्रतिशत, वहीं भोजपुर में छियालीस दशमलव तीन प्रतिशत मतदान हुआ। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार मतदान पूरी तरह शांतिपूर्ण रहा। पंचायत चुनाव के दसवें चरण में चौंतीस जिलों के तिरपन प्रखंडों में वोटिंग कराई गई है। मतदान के मद्देनजर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी। और वहीं अगर नज़र डालें कि इस पंचायत चुनाव का कुछ साइड इफेक्ट भी नज़र आ रहा है, लेकिन उससे पहले मैट्रिक इंटर की परीक्षा के लिए सतासी केंद्रों का होगा सत्यापन। बैठने की क्षमता को लेकर और मूलभूत सुविधाओं तक की हो रही है जांच। अगले वर्ष फरवरी में होने वाले इंटर मैट्रिक परीक्षा के लिए जिले में बनाए गए केंद्रों का सत्यापन किया जाएगा। दोनों ही परीक्षा के लिए चयनित कुल सतासी केंद्रों पर छात्र छात्राओं के बैठने की क्षमता, बेंच डेस्क की उपलब्धता, पेयजल, रोशनी, चारदीवारी से लेकर शौचालय समेत अन्य मूलभूत सुविधाओं की जांच पड़ताल की जाएगी। और वहीं अगर हम नज़र डाल रहे हैं तो जमुई से खबर आ रही है कि नवनिर्वाचित वार्ड सदस्य के पति को गोली मार दिया गया है। घर से 200 मीटर दूर ले जाकर सात गोली मा, मारी मारा गया है। मृतक की पत्नी ने बताया कि चुनाव के दौरान संजय व उसके परिजनों द्वारा धमकी दी थी। यहाँ तक कि कहा गया जाता था कि चुन जीतने के बाद शपथ ग्रहण नहीं करने देंगे। बीती रात साढ़े आठ बजे संजय यादव अपने पिता व भाइयों के साथ घर आया। उसके पति को जबरन उठाकर घर से 200 मीटर दूर ठकुरी यादव के घर पर गोली मारकर हत्या कर दी। राजकुमार के पुत्र जाटो यादव ने बताया कि सुफल यादव से पंद्रह कट्ठा जमीन को लेकर उसके परिवार का विवाद चल रहा था। साल पंद्रह साल पहले 2006 में सुफल यादव ने दादा की भी हत्या कर दी थी। यह चुनावी रंजिश का गजब का परिणाम है और इस चुनाव में शराब बनाने से रोका तो पति पत्नी पर किया जानलेवा हमला। तो शराब बिहार में बंद है, लेकिन शराब माफिया किसी से बाज नहीं आ रहे हैं, ना ही शराब माफिया पर लगाम लगा पा रही है सरकार। पुलिस विभाग भी इस पर लगाम नहीं लगा पा रही है। हालांकि सरकार सख्त है, मुख्यमंत्री का दावा है कि शराब पर और शराबबंदी पर हमारी सख्त नज़र रहेगी। और वहीं दूसरी बार अगर नज़र डालें कि पंचायत चुनाव को लेकर इस बार सरपंच के प, को बहुत ज़्यादा अधिकार मिलने वाला है। इसको लेकर एक मसौदा तैयार किया जा रहा है। और वहीं जो परामर्शी समिति है, परामर्शी समिति जो राशि खर्च, उनके अनुशंसा पर जो राशि खर्च भी है उसका पेमेंट होगा कि नहीं होगा, इस पर भी सरकार निर्णय ले रही है। जल्द ही फैसला सुनाएगी। आज के खबरों में बस इतना ही। इसी तरह से जानकारी कर, कर के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।